अगर आप भी कलेक्टर एसपी जैसे ग्रुप ए अधिकारी बनना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन सी परीक्षा आपको देनी पड़ेगी जिसको आप क्वालिफाई करके ग्रुप ए ऑफिसर बन सकते हैं। तो बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक संस्था के बारे में बताना चाहूँगा, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, संघ लोक सेवा आयोग upsc, एक सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसी है, एक संस्था है जो ग्रुप ए ऑफिसर्स को सेलेक्ट करती है अलग-अलग एग्जाम करा के। तो उसमें एक एग्ज़ाम होता है सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन, उसके थ्रू आप कलेक्टर या एसपी बनते हैं। तो इस वीडियो में हम सिविल सर्विसेज के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देख लीजिए कि पैटर्न क्या होता है सिविल सर्विसेज का। इसमें तीन स्टेज में पेपर होते हैं। पहला स्टेज होता है प्रिलिमिनरी एग्जाम का, दूसरा स्टेज होता है मेंस एग्जाम का और तीसरा स्टेज होता है इंटरव्यू का। चलिए अब एक एक करके इनको डिटेल में देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं प्रिलिमिनरी एग्जाम की। इसमें दो पेपर होते हैं, एक जनरल स्टडीज़ का और एक सी सेट का, सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट। दोनों दो दो घंटे के होते हैं और दोनों दो दो सौ मार्क्स के होते हैं। पेपर वन में सौ क्वेश्चन होते हैं, एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होता है और पेपर टू में अस्सी क्वेश्चन होते हैं और हर क्वेश्चन ढाई नंबर का होता है। जो पेपर टू है वो सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है, उसमें आपको सिर्फ थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स लाने हैं पास होने के लिए। लेकिन जो पेपर वन है वो कट ऑफ के हिसाब से है, जो भी कट ऑफ आएगा उससे ज़्यादा आपके मार्क्स होने चाहिए। जो पेपर वन है उसमें जो भी सब्जेक्ट्स हैं upsc में, जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी और करंट अफेयर्स, ये सब पूछते हैं। और पेपर टू में जैसे इंग्लिश के पैसेजेस, मैथ्स, रीजनिंग, ये सब पूछा जाता है। अब मेंस एग्जामिनेशन की बात कर लेते हैं। जब आपका प्रीलिम्स निकल गया, फाइनल रिजल्ट आ गया, अब आपका मेंस एग्जामिनेशन होगा। तो देखिए जो मेंस एग्जामिनेशन है उसमें आपके टोटल नौ पेपर होंगे। उन नौ पेपर में सबसे पहले हम जनरल स्टडीज़ के बारे में बात कर लें तो चार जनरल स्टडीज़ के पेपर होंगे। चारों पेपर तीन तीन घंटे के होंगे और हर पेपर ढाई सौ मार्क्स का होगा। अब इनके सब्जेक्ट्स की बात करें तो देखिए जनरल स्टडीज़ वन में ज्योग्राफी हो गया, हिस्ट्री हो गया, थोड़ा सा सोशोलॉजी हो गया और कुछ टॉपिक्स हैं जो लिखे हुए हैं सिलेबस में। जनरल स्टडीज़ टू में बेसिकली पॉलिटी पूछी जाती है, गवर्नेंस पूछा जाता है। जनरल स्टडी थ्री में इकोनॉमिक्स पूछा जाता है, साइंस एंड टेक पूछा जाता है, इंटरनल सिक्योरिटी पूछा जाता है और जनरल स्टडीज़ फोर में एथिक्स एंड वैल्यूज़ किससे रिलेटेड पेपर होता है। देखिए डिटेल सिलेबस चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए, मैं आपको डिटेल में पूरा सिलेबस भी बता दूंगा upsc का। अब देखिए जो बचे हुए पेपर हैं, एक पेपर होता है ऑप्शनल का जिसमें दो पेपर होते हैं ढाई सौ ढाई सौ नंबर के। जैसे मान लीजिए ज्योग्राफी एक आपने ऑप्शनल लिया है अपना, तो थोड़ा सा उसमें ज्योग्राफी स्पेसिफिक आपको पढ़ना पड़ता है और उसके दो पेपर होते हैं ढाई सौ ढाई सौ नंबर के। फिर आपका एक पेपर होता है ऐसे का ढाई सौ नंबर का, इसमें दो ऐसे आते हैं, एक सौ पच्चीस पच्चीस नंबर के दो ऐसे पूछे जाते हैं। फिर एक पेपर होता है इंग्लिश का, वो तीन सौ नंबर का होता है। और एक होता है पेपर इंडियन लैंग्वेज का, जो भी एट्थ स्केड्यूल में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के जो लैंग्वेजेस दी हुई हैं उसमें से आप कोई भी एक लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं, ये भी तीन सौ नंबर का होता है। ये दोनों क्वालिफाइंग नेचर के होते हैं। फिर आपका फाइनली जब आपका मेंस निकल जाता है तो फाइनली आता है इंटरव्यू।
इंटरव्यू 275 मार्क्स का होता है। अब देखिए फाइनली आपका इंटरव्यू भी हो गया। अब एक लिस्ट आएगी, उस साल मान लीजिए हज़ार पोस्ट आई हैं, तो आपके जो मेंस में मार्क्स होंगे और जो आपके इंटरव्यू में मार्क्स होंगे दोनों को ऐड किया जाएगा और जैसे जिसके हिसाब से मार्क्स होंगे प्लस रिजर्वेशन का जो भी सिस्टम होता है वो सब कुछ करके एक लिस्ट बनाई जाएगी और उसमें जो भी आपकी रैंकिंग होगी उस हिसाब से आपको पोस्ट दी जाएगी। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching this video. Video को जितना शेयर कर सकते हैं उतना शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।